Hello class, SelectionMind Academy में आपका स्वागत है। हम बात करेंगे यहाँ कुछ शॉर्ट ट्रिक्स की जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में होंगी। तो हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम उन प्रश्नों की बात करते हैं जिसे हम इस वीडियो को देखने के बाद हल कर पाएंगे। सबसे पहला प्रश्न है धातु के बारे में। दूसरा प्रश्न पत्तन नगर, जिसे हम बंदरगाह भी कहते हैं, खोजकर्ता। तो आगे बढ़ते हैं। पहली हमारी ट्रिक है धातुओं के बारे में। हड़प्पावासी जिन धातुओं से परिचित थे। तो ट्रिक है चाची, कोई बच्चा है जो चाची से शिकायत कर रहा है, चाची सोता गोलू सीटी मारे, चाची सोता गोलू सीटी मारे। तो आगे देखते हैं, चा से चांदी है, सो से सोना है, ता से तांबा है, गो से गोमेद, ला लाजवर्त, सी सीसा, टी टिन। देखा, इजी था ना। तो आगे एक बार फिर देखते हैं इसको। चा से चांदी, सोना, तांबा, गोमेद, लाजवर्त, सीसा, टिन। तो आगे बढ़ते हैं। साथियों, अगली ट्रिक है बंदरगाह के बारे में। तो हम ट्रिक देखते हैं। तो ट्रिक है सोलह बंदरगाह। यहाँ देखते हैं ये सोलह नहीं है, ये सुलह है। तो सुलह क्या है? तो सुलह में है सु से सुकोददा, ला से लोथल। अब इनकी हम नदियों की भी बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं सुकोददा में लास्ट में दा है, तो दा से दास्क नदी। लो, लोथल की अगर बात करेंगे तो ये भोगवा नदी के किनारे है। तो हमें एक चीज़ पता है कि हमें लोभ नहीं करना चाहिए। भा से भोगवा, ला से लोथल। तो हम बढ़ते हैं आगे। साथियों, अब हम बात करते हैं कुछ हड़प्पा स्थलों की और उनके खोजकर्ताओं की। तो पहला स्थल है हड़प्पा। हम जानते हैं कि हमें कोई चीज़ हड़पनी नहीं चाहिए, हमें हमेशा दया करनी चाहिए। तो इससे हो जाता है हड़प्पा दयाराम साहनी। यह सबसे पहला स्थल था, इसलिए इसका सन भी हमें याद करना जरूरी है। तो हम बढ़ते हैं आगे। दूसरा स्थल है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो मोर, मोहनजोदड़ो राखलदास बनर्जी, दिल मांगे मोर। उसी तरह ये भी दूसरा स्थल था और ये सबसे बड़ा स्थल है, इसलिए इसका भी सन हमें याद करना जरूरी है। तो हम आगे भी कुछ स्थलों को देख लेते हैं, जैसे रंगपुर लोथल। हम रंग में डुबोकर कोई चीज़ लेथर जाती है, लोथ पोथ हो जाती है, इसीलिए इसे याद करने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि रंग से रंगनाथ राव। तो आगे देखते हैं काली बंगा। काली लाल, है ना, कोई चीज काली है और लाल है और थप्पड़, काला लाल थप्पड़। तो आगे बढ़ते हैं। तो आगे की ट्रिक है रोपड़ आलमगीरपुर यज्ञदत्त शर्मा। हम वृक्षारोपण करते हैं, या तो आप ऐसा भी कह सकते हैं कि रोपड़ा आलम यज्ञ के नाम से, रोपड़ा आलम यज्ञ के नाम से। तो आगे देखते हैं चन्हू दड़ो, मैं चूहा। आप बोलेंगे मैं चूहा नहीं, मैं मैं चूहा। आप इसे इस तरह भी याद कर सकते हैं कि चन्हूदड़ों से ही बिल्ली के पीछे भागते हुए कुत्ते के साक्ष्य भी मिले थे। तो इसका क्या हो गया, मैं चूहा, मैं से मैं के, मैं से मजूमदार, गोपाल मजूमदार। तो बढ़ते हैं आगे। बनमाली रविंद्र सिंह बिष्ट। आप देखेंगे कि वन में हमेशा वर्षा होती है, इसीलिए वो वन होता है। तो वन से बिष्ट, रविंद्र सिंह बिष्ट। साथियों, अब हम बात करेंगे कुछ Previous Year Questions की जो कि परीक्षाओं में आए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? यहाँ पर आप ध्यान देंगे नहीं, तो हमने पहले ही ट्रिक में देखा है कि वो किस धातु से परिचित थे। तो वो ट्रिक हम पढ़ेंगे कि चाची सोता गोलू सीटी मारे, तो उसमें लोहा नहीं था, तो लोहा ही इसका आंसर हो जाएगा। बात करें हम लोहे की, तो लोहे की खोज लगभग 1000 ईस्वी पूर्व में हुई थी। तो कहीं कहीं 1300 ईस्वी पूर्व भी मिलता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। साथियों, बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की, तो इसमें है पत्तन नगर। पत्तन नगर मतलब हम देख चुके हैं बंदरगाह। कितने बंदरगाह थे? 16 बंदरगाह थे, नहीं 16 बंदरगाह थे। सु से है सुतकोतदा, ला से है लोथल, तो इसका उत्तर हो जाएगा लोथल। लोथल की हम बात करेंगे तो लोथल में हमें मनके बनाने के उद्योग के भी साक्ष्य मिले हैं, साथ ही धान की भूसी के भी साक्ष्य मिले हैं। तो हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। साथियों, अगला क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता का सबसे पहला खोजकर्ता कौन था? तो यहाँ पर हम देख सकते हैं 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा स्थल की खोज की थी, ये तो हमें पता है। हम बात कर लेते हैं अदर ऑप्शन की। सर जॉन मार्शल, जब इन्होंने 1921 में खुदाई की थी तो पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के निर्देशक मतलब डायरेक्टर थे सर जॉन मार्शल। हम बात करते हैं ए कनिंघम की, तो ये पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना इन्होंने की थी 1861 में। तो हम बढ़ते हैं आगे।
साथियों, अगला सवाल है, चन्हुदड़ों के उत्खनन का निर्देशन किया था, तो हमें याद है कि मैं चूहा, तो मैं से हो जाएगा मजूमदार और मैके, मैके और मजूमदार। तो हमें इसका आंसर पता है। हम बात कर लेते हैं अदर ऑप्शन की। तो ये सारे ही नाम ये पतन के सिद्धांत से संबंधित हैं, हम लाइन से देख लेते हैं। सबसे पहला नाम है मैके। तो मैके ने बाढ़ से पतन का सिद्धांत दिया था। सर जॉन मार्शल ने प्रशासनिक शिथिलता के कारण हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया, यह अपना मत दिया था। व्हीलर की अगर बात करें तो व्हीलर ने आर्यों के आक्रमण का अपना मत दिया था, यानी आर्यों का आक्रमण हुआ, बाह्य आक्रमण हुआ और इस सभ्यता का पतन हो गया। हम ऑरल स्टीन की बात करें तो ऑरल स्टीन ने कहा था कि जलवायु परिवर्तन के कारण यह सभ्यता का पतन हो गया था। तो पतन का कारण हमें स्पष्ट मालूम नहीं है। हम बढ़ते हैं आगे। साथियों, आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।